लो वीर, हो गई तुम्हारी सर्वसिंग, मैं ज़रा ये सामान वापस रखता हूँ मुझे तो पहले से ही शक था कि ये वीर रोबोट है, आज देखता हूँ इससे तो ऐसा खराब करूँगा कि फिर ये कभी ठीक नहीं हो पाएगा अब तुम बिलकुल ठीक हो, जाओ वीर, अब तुम बाहर जाकर खेल कुछ सकते हो खापी सकते हो, जो चाहे कर सकते हो दादाजी, मैं पहला ऐसा रोबोट हूँ, जो इनसानों की तरह खापी सकता हूँ और कुछ भी कर सकता हूँ हाँ वीर मैंने तुम्हें ऐसा इसलिए बनाया है कि लोगों को तुम पे शक ना हो कि तुम इनसान नहीं एक रोबोट हो आमेजिंग रोबोट दादा जी कुछ-कुछ मैं कुछ दूट रहा है वीर यह क्या कर रहे हो क्या हुआ तुम्हें क्या हुआ दादा जी वीर को क्या हुआ पता नहीं क्या हुआ वीर आचानाक रोबोट की तरह बिहेव कर रहा है मैं भी यही सोच रहा हूं वीर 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 इधर अंदर चलो बंटी ने देख लिया तो गण बढ़ हो जाएगी बंटी वीर तो घर पर नहीं है दादा जी वो घर पे ही है नहीं तो इमली चुलपुल यहां नहीं होते मैंने उसे अभी अभी अंदर आते देखा है यस यस मुझे पता था वीर यहां है यह देखो क्या पता था वीर तो यहां प्रेक डांग कर रहा है आज वीर का रास वाश हो जाएगा कि वीर एक रोबोट है ममे पापा हिमली मुझे वीर को ठेक करने के लिए टाइम चाहिए अब ये बट्टी सब को बुला लाएगा वीर चुट्की बजाओ जल्दी चुट्की बजाओ वही मदद कर सकता है क्या हुआ चिंटू वीर के मेकनिजम में प्रब्लेम आ गई है बट्टी को शक हो गया है वो अपने मम्मी पापा को बुला कि वीर की पोल खोलने गया है कुछ करो टोंट वरी अग्रम बग्रम आलम फालम एकडम तिकडम दम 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 दादा जी अब वीर को अंदर ले जाओ मैं बंटी को समालता हूँ बुड मॉनिंग अंकल आंटी जैसे हैं आप ओए बंटी क्या बग रहे हो तुम वीर तो ठीक ठाक है पापा ये रोबोट है रोबोट मैंने अभी देखा था वीर रोबोट की तरह चल के दिखाओ लेकिन बंटी मैं तो प्रेक डांस कर रहा था ये देखो ऐसे ओए बंटी क्या बोल रहे हो तुम वीर तो ठीक ठाक है बंटी की मम्मी इसके कान पकड़ कर ले जाओ मैं थोड़ा डांस करके आता हूँ स्टॉप स्टॉप ये सब हमें बुद्दू बना रहे है चलो यहां से मरना अब हमसे बिटोगे शुकर है वो चला गया चलो अब वीर को ठीक करते हैं मैंने उसे कमरे में बंट करके रखा है ताकि वो बाहर ना जाए मैं यहां क्या कर रहा हूँ भूल गया यह किसका घर है और मैं यहां कैसे आया वीर वीर तुम तुम सच सच बता दो तुम रोबोट वो की नहीं वीर यह कुम है मुझे नहीं पता मुझे चाट खाने का मन कर रहा है तिर से खराब हो गया इसका मेकैनिसम आवो मैं तुम्हें चाट खिलाता हूँ तुम्हारा नाम वीर है और मैं बंटी हूँ तुम्हारा दोस्त चलो चलो चाट खाते हैं चलो ओ नो लगता है वीर इस खिडकी से बाहर निकल गया जल्दी चलो उसे ढूनते है जाओ चाट वाला अंदर है अंदर है चलो केकी फेकी चलो अब मम्मी पापा को लेकर आते है और दिखाते है कि ये वीर ही रोबोट है ये क्या यहां तो कोई नहीं है चाट खिलाने की जगह यहां बन कर दिया ये कैसा दोस्त है मैं जा रहा हूँ ये कि ये क्या ये क्या ये क्या ये क्या बोस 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 गुड्यूस बीर को पकड़के ले आ रहा हूँ हाँ बोस अरे मेरी चाट की रादी आउट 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 बोस बचा बोस बचा बोस बोस ये यहां कैसे आ गया पकड़ो इसे पकड़ो तुम दोने यही पहरातो देखना कि वो कही भागे नहीं मैं मम्मी पापा को बुलाकर अभी आता हूँ मम्मम मम्म मम्मम ….. पापा वीर… वीरखक कह रोबोट है मैने उसे कहकी के घर में बंद कर दिया है चलो अभी प्रूबकर करके दिखाता हूँ कि वो एक रोबोट है बंटी इस बार अगर तुम्हारी बात जूती निकली तह तो तुम्हारी खयर नहीं यह लड़का भी ना बस ऐसे ही परिशान करता रहता है इमली जिन्टू को डोंडो बंटी वीर को ले गया है और कैकी के घर में बंद करके रखा है वो उसे एक्सपोस कर देगा जिन्टू चल्दी चलो वीर का राज खुलने वाला है उसे बंटी ने पकड़के कैकी के घर रखा है तुम कौन हो जिन्टू मैं हूँ मेरे दोस्ट बंटी ने बताया था मुझे तो किसी ने नहीं पकड़ा जिन्टू तुम्हारे सर पे मकड़ी गिर गई है मैं उसे एक कपली मार के भगा देता हूँ तो तुम्हारी सिर पे है हटो हटो भागो इबली जल्दी करो बंटी के ममी बापा कैकी के घर पर पहुँच गए है सारो चिट्टू, इस इमजनसी ओ इमली, मैं यहां कैसे आया, क्या हो रहा है अग्रम बग्रम आलम फालम तिक्डम तिक्डम दम दमादम तुम्हारे बदन की सब मिटी साफ हो जाए और तुम ठीक हो जाओ अरे इमली, हम सब इस रूम में क्या कर रहे हैं शुक्र है, तुम ठीक हो गए, सुनो अब तुम लग ज़रा बहाँ जाओ और देखो मेरी आंटे अंटी अंकल बंडी केकी पेकी मुझे जबर्दस्ती पकड़ के लिया है और बंद कर दिया बंडी बाट कराब है मत रो बेटा, मत रो क्यों बंडी, ये रोबोर दिख रहा है ये तो अच्छा खासा लड़का है इसके तो आंसू भी बेह रहे हैं ये हमेशा मुझे घलत साबित कर देता है आप केकी फेकी से पूछो पीर तो नॉर्मल है हमारे जैसा बंडी ने कहा इसे पकड़के बंड कर दो, हमने बंड कर दिया आंडी, बंडी हमेशा इसके पीछे पड़ा रहता है आंडी, help me बंडी को समझाईए ना मेरा पीचा छोड़ दे दादा जी, बंडी ले मुझे मिस्टर चट्टा, आप अपने बेटे का कुछ करिये हमार जिसे ऐसा सबक सिखाएंगे, ऐसा सबक सिखाएंगे कि फिर आपको ये कभी तर नहीं करेगा यह इतनी अची एक्टिंग कर रहा है मैं तो असकी अच्पे इसके जैसा नहीं रो सेकता मामी मैरा याकीन करो, यह रोबोट है बाई बाई बंटी मामी मामी देखो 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 यह रोबोट है, इसकी करदन देखो फुरसत गंज में अचानक कुछ हफ्तों से पानी की कमी पढ़ती ही जा रही है और सबसे बड़ी चिंता की बात यह है कि लेक का पानी भी सूखता चला जा रहा है यह पानी कहां जा रहा है, इसका क्या हो रहा है, यह जानना है तो देखिए, आज रात हमारा प्रोग्राम पानी का रहस्य लेकिन दादा जी अचानक यह पानी की कमी कैसे हो गई? अभी सा कुछ मेहने पहले लेक के ओवरफ्लो होने की कबरे आ रही थी यह बात तो मेरी भी समझ में नहीं आ रही है बेका, कि आखिर अचानक से यह पानी चला कहां गया, जबकि अभी तो इतनी करनी भी नहीं पड़ रही है कि पानी भाप बन कर उड़ जाए दादा जी इसका कुछ न कुछ करना ही होगा, वरना फुरसत गंच के लोग बहुत परिशान हो जाएंगे हमें पानी के रहस्य का पता लगाना ही होगा, आज राद देखना न भूले, कैसे सोचाया हमने पानी का रहस्य दादा जी, क्या आपके हाँ एक बाल्टी पानी मिलेगा, पानी? हाँ, मैं नहा रहा था और अचानक पानी चला गया, मैं तो मिस्टर चड़्डा को देखका दर ही गया, मुझे लगा कोई भूत है, हाँ, मैं भी डर गया था, दादा जी जल्दी कीजिए, पानी दीजिए मेरी आँखों में साबुन लग रहा है, हमारे गाँ ऐसा नहीं होता हूँ वाह, ठैंक्स ये बाली कहां से आ रहा है ठैंक्यू वेरी मज़ पुप्तर, थैंक्यू वेरी मज़ तुम हमेशा उल्टी सीधी हरकते क्यों करते रहते हो? हाँ, जब करो तो सीधी सीधी हरकते ही करो. मेरा मतलब है कि अकेले मिश्टर चड़ा की प्रॉब्लम सॉल्फ करने से कुछ नहीं होगा, जिन्टू. करनी है तो पुरे फुर्सत गंज की प्रॉब्लम सॉल्फ करो, वरना अभी तो मिश्टर चड़ा नहाने के पानी के लिए आये हैं, कुछ देर बाद बाकी सारे लोग यहां नहाने आ जाएंगे. अच्छा, ऐसी बात है, तो अभी देता हूँ हर सवाल का एक जवाब. अगड़म बगड़म आलम फालम एकड़म तिकड़म दम नमादव. अब हर घर के उपर क्लाउड है, किसी को पानी की कमें ही नहीं होगी. जिन्टू, तुमारा एक बखेड़ा बन नहीं होता, और तुम दूसरा खड़ा कर देते हो. बन करो ये सब, और लोगों को भुला दो, कि उन्होंने पादल दमानी भरा. क्या बात है उपर वाले, तेरे खेल भी निराले हैं. वाँ, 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 हर घर के उपर बादल, ये तो कमाल हो गया. वो सतकंज में तो लेग से पानी आता है, वहाँ पानी क्यों कम हो रहा है, ये मैं जा के पता करता हूँ. अंड़ वाटर सूप अन्! इमली चलबल, तुम लोग यही रुको, मैं अभी आया. चलो, हम भी चलते हैं वीर के साथ. लेकिन वीर तो मना कर गया है. तो तुम मज जाओ, हम तो जाते हैं. नहीं, नहीं, मैं भी चलती हूँ. वाँ, मचलियों का जीवन कितना सुन्दर होता है. इसी पानी में रहना, खाना, मज़े करना. इपली, शान्ती खत्म हुई. वो देखो, कितनी बड़ी मचली. भागो. अरे, ये यम्दूत मी कहां से आ गई? जिन्टू कुछ करो. ये कहां से आ गई? भागो. वो, यहां तो एनर्जी बन रही है. तो ये बजा है पाने की कमी की. हां, यहां एनर्जी बन रही है. और अब जब तुम हमारे काम में टांगनाने आही गए हो, तो तुम्हे भी कुछ न कुछ तो बनाना ही पड़ेगा. Because I am mad. Very, very mad. आज तो तुम्हारा भूर्ता बना कर छोड़ेगे. चलो देखते हैं कि तुम मुझे कुछ बनाते हो या मैं तुम्हे. Boss! Boss! Hey! Transformer on करो बेवकूफ! रिमोट कहा है? रिमोट से उसे start करो! रिमोट करो! उसकी एलेक्रिकल पावर अन करो! जल्डे! दूसरा red button दबाद! Red button दबादिया, Boss! या याव! याव! वाव! बीम, को जब रवादिया! याव! समीन पर खड़े होके नहीं लड़ सकता फ्लाइ करके ही लड़ना होगा अभी ठीकाता हूँ नहीं को पापस करो मेरा रिपोर्ट पापस करो तुम्हारे ट्रांसफोर्मर का खेल अब खतम तिम्बक्टू पहले रेड बटन दबाता हूँ और उसकी बिजली की पावर खतम करता हूँ अब इसे आप करनेगा ग्रीन बटन फिर मैं और तुम बचएंगे तिम्बक्टू आफ इसे जदाख रंपे रिप Shri झाल को ठहाएं! उर वोग यारे! का रषाहह.... का बाण का दो एकली है कि एक कि एक एकली है एकली है पूस चंग दिल में बीन है आप देको दिन दिन ये विरीन पॉट्स लगता है मेरा ही खेल खत्म हो गया ओ फीर मैं तो टर ही गई थी इट्स हो गेम ली और पता है मैड मैक्स पानी से बिजली बना रहा था और उस बिजली से इलेक्टरिकल ट्रांसफ़र्मर रूबोट बना रहा था अब फुरसत गंच में पानी की कमी कभी नहीं होगी पानी का रहस्य का परदा फाश हो गया है चलो दादा जी को बताते हैं क्या है पानी का रहस्य आप देखना न भूले आज रात पानी का रहस्य और हस्य दो यह हो पटानी का रहस्य प्लूले छानी का रहस्य भूले आज रहस्य